नमस्कार महप्रिया विहारी नियूज में आपका स्वागत है अगर आप भी आने वाले समय में विहार की राज़धानी पटना में मकान बनवाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए हमारा आज का ये वीडियो बेहधी खास होने वाला है क्योंकि पट्टा में घर बनवाने के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है जहां आप नक्षे के लिए अब परेशान नहीं होने वाले हैं क्योंकि अब आप नक्षे के लिए नगर निगम के ही एक पोर्टल पर ऑनलाइन आविदन कर सकते हैं नगर विकास एवं आवास विभाग के मार्ग दर्शन मिलने के बाद ही अब नगर निगम ने इस पोर्टल का नर्मान कारिय शुरू कर दिया है इसके लिए विभाग ने पिछले महीने ही अनुमती दे दी है नगर आयुक्त अनिमेश कुमार पराशर की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार फरवनी में नए नियमों को बनाया गया है 10 एप्रिल के पहले पोर्टल बनाने का काम हो गया है विभाग से मार्क दशन नहीं मिलने के कारण ही पोर्टल अभी तक नियमित रूप से चालून नहीं हो सका है जानकारी के अनुसार अब 31 मार्च के पहले आये सभी आवेदन का नश्पादन करने का काम कर लिया गया था अब तक लगभग 200 आवेदन लंबित पड़े हैं लेकिन अब सभी आवेदनों का नश्पादन करने का काम होने वाला है भवन के नक्षा बनाने में अब कोई परिशानी आने की उमीद नहीं जताई जा रही है आवेदन के बाद अब स्थलों की जाच भी की जानी है जिसके बाद ही नक्षा की स्विक्रती जाच के बाद आएगी इसको लेकर सभी तयारियां अब पूरी कर ली गई है नए नियम की माने तो नगर विकास और आवास विभाग में वास्तोविद को निबंधन कराना था जिसके कारण ही नक्षा बनवाने का काम ठप पड़ा था विभाग के मार्ग दर्शन के बाद ही फिर से इसे शुरू कर दिया गया है लंबे समय से लोग परिशान थे और पोर्टल खुलने का इंतजार कर रहे थे जिसके बाद ही अब आवेदन पोर्टल के माध्यम से ही आवेदन करना होगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि नगर निगम ने ओफलाइन प्रक्रिया को ही छेत्र में बंद कर दिया है वही राजु के अन्य नगर निकाव में ओफलाइन नक्षे के लिए आवेदन की विवस्था अभी भी मौजूद है फिलहाल वर्तमान समय में पटना में ही पोटल के माध्यम से नक्षे के लिए आवेदन कर सकते हैं वही अगर आप बिहार में अन्य जिलो में रहते हैं तो आपके पास भी नक्षा डाउनलोड करने के बहुत सारे विकल्प है क्योंकि बिहार सरकार की तरफ से राज्य के सभी भूमे रिकॉर्ड्स को ओन्नाइन पोटल उपलब्ध करवा दिया गया है बिहार का कोई भी व्यक्ति अब अपने खेत का नक्षा, प्लोट का नक्षा और सभी तरह के जमीनी दस्तावेश मातर पांच मिनट में अपने मुबाइल फोन से ही इसको निकलवा सकते हैं किसी भी जमीन का नक्षा निकालने के लिए राज्य सरकार की तरफ से भी पोटल शुरू कर दिया गया है और जमीन का अपना खाता, खतोनी, पंजी रजिस्टर, आदी विवरन आप बिहार सरकार के बिहार भू नक्षा पोटल पर जाकर देख सकते हैं आपको बता दे, सरकार का मकसद लोगों को उनके जरूरत के अनुसार बिना रुकावट के सूचना और जानकारी उपलब्ध करवाना है राज्य का कोई भी व्यक्ति, फ्री में अपने जमीन या फिर खेत का नक्षा बहुत कम समय में प्राप्त कर सकता है भू नक्षा पोटर के ऑन्नाइन होने से विहार के लोगों को अब तहसील, सरकारी कार्याले के चक्कर लगाने का काम नहीं करना पड़ता है उनका ये काम घर बैठे बैठे ही आसानी से हो जाता है जिसके बाद अब पटना में भी शुरू हुई नई विवस्ता से उमीद है कि आने वाले समय में जिन लोगों को अपना घर बनवाना है उन्हें नक्षा के लिए इधर उधर चकर काटने की नौबत नहीं आएगी बलकि ओन्नाइन माध्याम से घर बैठे बैठे ही वो नक्षा निकाल सकेंगे इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद